हे गाइस गुड मॉर्निंग तो आज वापस से दूसरे ब्लॉग के साथ में आई हूँ। बहुत ही सुंदर मॉर्निंग है। तो व्लॉग की स्टार्ट करते हैं। आज मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं नीचे गई और मैंने जो रात को कपड़े सुखाए थे वो सारे मैंने ड्रायर से हटाए और उनको ले जाके मैंने सोफ़े पे डाला, जो बाकी के कपड़े भी मैंने हटाए थे। तो सोफ़े पे मैंने उनको निकाल के रख दिया ताकि उनको जब शाम को मैं आऊँ थोड़ा सा तय वय बना लूँ। इधर मैंने मेरे बेटे के लिए लंच तैयार किया और आज बहुत बारिश हो रही है यार। मेरे को पता है सब कुछ अच्छा लगता है, सर्दी हो गर्मी हो, पर ये बारिश होती है ना बड़ा किचकिच किचकिच लगता है। और हमारा दोनों का निकलने का टाइम हो गया। सुबह सुबह ना व्लॉग बनाने में बड़ा दिक्कत होता है क्योंकि बहुत रश रहता है। तो मैं और मेरा बेटा दोनों निकल गए। उसको मैं पहले स्कूल ड्रॉप करूँगी, फिर उसके बाद जाऊँगी अपने काम पे। तो बस अभी निकल गए हैं दोनों और बारिश बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से रियली बहुत बुरा लगता है मुझे बारिश में, इतना खिचखिच खिचखिच लगता है ना बारिश में। ठंड भी बर्दाश्त हो जाती है, गर्मी भी बर्दाश्त हो जाती है, पर ये बारिश, पर बारिश भी ज़रूरी है, क्या करें अभी। तो हम दोनों निकल गए हैं और ज़्यादा दूर नहीं है मेरे बेटे का स्कूल और मेरा ऑफिस, लेकिन उसको स्कूल छोड़ती हूँ फिर अपने ऑफिस जाती हूँ तो थोड़ा टाइम लग जाता है। बाकी तो अगर मैं सिर्फ अपने स्कूल, सॉरी अपने काम पे जाऊँ तो डायरेक्ट पहुँच जाती हूँ पाँच मिनट में। और ये सीधे मैंने लंच टाइम का दिखाया है, बीच में नहीं दिखा सकती हूँ। तो ये लंच कर लिया मैंने, आज कोस्टा में किया था लंच। और डायरेक्टली उसके बाद मैं दिखा रही हूँ कि मेरा ऑफिस का टाइम ख़त्म हो गया है और मैं ऑफिस से निकल रही थी, सॉरी टेस्को से। तो टेस्को में जब मैं, मैं रहती हूँ तो मैं ज़्यादा नहीं दिखा सकती हूँ बिकॉज़ अलाउड नहीं है कैमरा एंड ऑल। तो ये बाहर है, तब तक बारिश रुक चुकी थी, लेकिन हल्का हल्का ड्रिजल फिर भी हो रहा था। तो बस वही है, अभी निकल गई हूँ घर के लिए। पहले बेटे को पिकअप करूँगी, फिर घर पहुँचूँगी और घर में भी पचास काम होते हैं। पर आज बहुत ज़्यादा थक गई हूँ तो सोच रही हूँ पहले जाके थोड़ा आराम करूँगी, फिर उसके बाद थोड़ा सा कुछ काम शुरू करूँगी। तो देखो कैसा जाता है। पर एटलीस्ट काम जब ख़त्म होता है ना ऑफिस का, उसके बाद जो घर जाने का मज़ा है और जो फीलिंग है ना, अरे वाह, क्या मतलब बता नहीं सकती मैं उस फीलिंग का, वो अलग ही होती है। सोचा था घर आके एक रेस्ट करूँगी, पर घर आके भी पचास काम वेट कर रहे हैं। तो सबसे पहले सारा जो भी सामान पड़ा हुआ है वो सब टाइडी अप किया, शूज़ वगैरह शू रैक में लगाए, क्योंकि शूज़ यार दरवाजे पे बिखरे रहना बहुत बुरा लगता है। बिल्कुल एकदम घर में घुसते ही वो शूज़ ही शूज़ दिखें। और जब घर में सिर्फ you know लड़के हों तो पता ही है ना कि घर को टाइडी रखना कितना मुश्किल है। जहाँ जूते जैकेट सब वहीं फेंक देते हैं। वैसे यूजुअली नहीं फेंकता है, लेकिन जैसे कई बार थोड़ा सा थक जाता है, लेज़ी हो जाता है तो जगह पे नहीं रखता है। तो ग्लव्स वगैरह भी ऐसे ही पड़े हैं। तो ये मैंने किया अपना हॉलवे टाइडी थोड़ा सा। अंदर रूम में गई तो देखो यहाँ भी अनटाइडी पड़ा है तो ये भी पहले मैंने सोचा सोने से पहले थोड़ा रेस्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा टाइडी अप करती हूँ। क्योंकि थोड़ा टाइडी अप रहता है ना तो थोड़ा आराम से आप सो सकते हो। मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा टाइडी अप घर होता है तो पॉजिटिव भी फील होता है। नहीं तो घर गंदा पड़ा रहे ना तो ऐसा लगता है कि यार कुछ तो है, फिर आप आराम भी कर रहे हो ना तो आराम नहीं कर सकते आप अच्छे से। तो मैंने जल्दी से अपना जो मैंने नीचे एक मैट्रेस बिछा के रखा है अपने लाउंज में ही। एक्चुअली ये मैंने दिवाली के लिए सेटअप करा था, लेकिन ये मुझे इतना अच्छा लगा कि मैंने वहीं छोड़ दिया, क्योंकि अभी ठंड में ना थके होते तो वहीं आके लेट जाओ, वो हीटर भी है वहीं पे तो बड़ा कोजी कोजी फील होता है। फिर मैंने जो कपड़े सुबह मैंने उतारे थे ड्रायर से, वो भी मैंने सारे तय बना लिए, क्योंकि फिर इनको भी जगह पे रख दूँगी। तो ये सारे मैंने तय कर लिए। अब इसके बाद मैं सोच रही हूँ चाय पीती हूँ तो मैंने चाय चढ़ाई, मेरे हस्बैंड भी काम कर रहे थे तो मैंने सोचा चलो चाय बनाई जाए, बढ़िया सी ठंड का मौसम है तो बढ़िया सी मसालेदार चाय जिसमें अदरक इलायची, लौंग और काली मिर्च डाल के अच्छे से कूट के मैंने सारा मसाला तैयार किया और वो चाय मैंने बनाई और इतनी ज़बरदस्त लगती है ना ये चाय ठंड के टाइम में, बहुत मज़ा आ जाता है, एकदम तरोताज़ा मतलब सारी थकान गायब। इसके बाद मैंने जो सुबह बर्तन लगाए थे डिश वॉशर में, वो सारे मैंने अरेंज कर दिए ताकि कि शाम को जब मैं खाना बनाऊँ तो फिर जो भी बर्तन हो उसके लिए डिश वॉशर खाली रहना चाहिए। डिश वॉशर खाली रहता है तभी वो बर्तन लगाए जाते हैं, वरना आप खाना बनाने के बाद इतना थक जाती हूँ ना, क्योंकि काम, फिर खाना, फिर घर की सफाई, अगर डिश वॉशर खाली नहीं होना फिर खाली करने का मन नहीं करता। तो मैं जैसे ही अपना चाय वाय या और कुछ कर रही होती हूँ तो डिश वॉशर खाली कर देती हूँ ताकि शाम के जो भी बर्तन हो वो खाली डिश वॉशर में फटाक से अंदर जाएँ और धुल के तैयार। तो यहाँ पे मैंने आके मेरे बेटे के लिए चपाती बनाई थी तो उसका आटा पड़ा हुआ था वो मैंने साफ़ किया, चाय में दूध डल गया है और बर्तन सारे मैंने लगा दिए हैं। और मैं इतना थक गई हूँ ना, आजकल मेरे को बैक पेन चल रहा है तो थोड़ा भी ना जैसे आते ही मुझे रेस्ट ना मिले ना तो बहुत दर्द होने लगता है। लेकिन आज मैंने सोचा चलो अभी मैं चाय बना रही हूँ तो थोड़ा काम निपटा लेती हूँ, क्योंकि फिर बाद में ना फिर एक्चुअली समझ ही नहीं पड़ता काम से आने के बाद ना कि क्या करो क्या नहीं करो। लेकिन आज मैं लग गई काम पे तो काफ़ी काम निपट गया मेरा। मैंने कपड़े भी खड़ी कर दिए, घर भी टाइडी कर दिया, बर्तन भी लग गए। अब सिर्फ खाना बनाना बा, बा, बाकी है तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, अदरवाइज़ सारा काम करना बड़ा मुश्किल होता है। तो ये भी मेरा काम हो गया है, चाय भी उबल रही है यहाँ पे। आप लोग बताओ आपका दिन कैसा बीता, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताओ आपका दिन कैसा बीता। यहाँ पे चाय मैंने सोचा मैं बैठती हूँ आराम से पीती हूँ, थोड़ा सा रिलैक्स करती हूँ। और ये हीटर है, इसके बाजू में मैं आके बैठ जाती हूँ आराम से, मुझे इतना अच्छा लगता है ना, हल्का हल्का गर्म हीटर से एकदम चिपक के बैठ जाओ, हटाने का मन नहीं करता। यहाँ मैं मेरे हस्बैंड से बात कर रही थी तो बस ऐसे ही पूरा दिन निकल जाता है यार इनसे भी कामों में। तो बस निकल गया पूरा दिन। अभी चाय ख़त्म कर ली है, अब इसके बाद मैं थोड़ी देर सो जाऊंगी क्योंकि बहुत थकान लग रही है, आपको मेरे चेहरे से भी दिख रही होगी। और इसके बाद मैंने चाय ख़त्म की और मैं थोड़ी देर सो गई। थोड़ी देर भी क्या, दो घंटे सो गई। इसके बाद मेरे हस्बैंड थोड़ा मैंने ग्रॉसरी लाने को बोला था उनसे, इंडियन स्टोर से। यूके में एक्चुअली जो इंडियन ग्रॉसरी है उनके लिए अलग से शॉप होती है, तो हम वहाँ जाके इंडियन ग्रॉसरीज़ ख़रीद लाते हैं। तो मैंने वही सारी इंडियन सब्जियाँ, थोड़ी सी पीनट्स, परवल और थोड़ा कुछ कुछ इडली का बैटर मैंने ये सब मंगाया और इन सबको मैंने अरेंज कर दिया। इसके बाद आज मैंने खाना नहीं बनाया, हस्बैंड ने बोला कि रहने दो, बाहर से मंगाते हैं। तो बाहर से खाना खाया तो मैं एकदम मैंने किचन विचन साफ़ कर दिया और इसी के साथ मैं ब्लॉग एंड करती हूँ क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। I hope you like this blog. अभी बिल्कुल हिम्मत नहीं हो रही कि मैं आगे इसको कंटिन्यू करूँ। तो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो के साथ कल, तब तक के लिए बाय।